गुड मॉर्निंग बेटा। हम चैप्टर रीड आउट कर रहे हैं COLD WAR। पिछली वीडियो में हमने किया था कि COLD WAR का मीनिंग एंड नेचर एंड उसके CAUSES। इस वीडियो में हम करेंगे stage of the development of the COLD WAR। इसका क्वेश्चन कैसे बनकर आ रहा है हम देखते हैं। हमारा क्वेश्चन बन रहा है trace the history of COLD WAR। अगर ऐसे क्वेश्चन आ रहा है तो हमें सारी की सारी HISTORY बतानी पड़ेगी COLD WAR की। तो जो भी उसके बीच में चार चार पाँच पॉइंट आते हैं उसे सिर्फ दो दो तीन तीन लाइनों में एक्सप्लेन करो, ठीक है। अगर ये क्वेश्चन इस प्रकार आ रहा है, write down the main events of COLD WAR from 1945 to 1947, तो फिर हमें पूरा एक्सप्लेन करना पड़ेगा। तो हम क्वेश्चन को इस प्रकार अटेम्प्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। Write down the main events of the COLD WAR from 1945 to 1947, कि इन दो सालों के दौरान जो है इनके बीच में कौन-कौन से इवेंट्स हुए जिसके कारण COLD WAR हो रहा था या COLD WAR की ऐसी सिचुएशन क्रिएट हुई थी। चलो स्टार्ट करते हैं बेटा। Period of mistrust 1945 to 1947. The mutual trust between both superpowers, both superpowers means USA and USSR, had come to an end at the end of the Second World War, for which the factors given ahead were responsible. First reason, first क्या बना था? Conflicts ideology. अगर आपने मेरी पिछली वीडियोस देखी हैं तो वही चीज़ें बार-बार आएंगी। जस्ट यहाँ पर क्या है कि टाइम पीरियड के अकॉर्डिंग इन्होंने पॉइंट्स को एक्सप्लेन किया है, तो चीज़ें वही आएंगी बार-बार। Conflicts ideology. Both the superpowers were the symbols of the two opposite ideology. दोनों जो देश थे, दोनों की विचारधाराएं अलग-अलग थी, ठीक है। जो यूएसएसआर था उनकी जो विचारधारा थी आइडियोलॉजी मार्क्सिस्ट आइडियोलॉजी थी, तो वो पूरी तरह कैपिटलिज्म को डिस्ट्रक्ट करना चाहते थे, तबाह करना चाहते थे। उनका यही, अगर आपने मार्क्सवादी विचारधारा पढ़ी है तो उसने यही कहा कि जब तक कैपिटलिज्म खत्म नहीं हो जाता, पूंजीवाद खत्म नहीं हो जाता, तब तक वो जो मार्क्सवाद या साम्यवाद नहीं आ सकता। तो कैपिटलिज्म को ख़त्म करना चाहते थे। बट जो दूसरी तरफ से कैपिटलिस्ट आइडियोलॉजी थी, वो सोचते थे कि जो कम्युनिज्म विचारधारा है वो एक टायरनी टाइप की, अथॉरिटेरियन टाइप की है, कि वो अपने आप को तानाशाह स्थापित करना चाहते हैं, वो दूसरों के बारे में, लोगों के बारे में कुछ नहीं सोच रहे, जस्ट एक टायरनी क्रिएट करना चाहते हैं, डेमोक्रेसी को ख़त्म करना चाहते हैं। ये दो विचारधाराएं बिल्कुल उनका, उनका पॉइंट ऑफ व्यू अलग-अलग था। इसके कारण भी जो था, जो मिसट्रस्ट का बढ़ा, कॉन्फ्लिक्ट्स बढ़े इनके, कोल्ड वार की सिचुएशन क्रिएट हुई। सेकंड है चर्चिल ऑफ फुल्टन स्पीच 1946। चर्चिल कौन था? चर्चिल जो इंग्लैंड का तो प्राइम मिनिस्टर था, उसने स्टेज पर एक बहुत ज़बरदस्त स्पीच दी थी जहाँ पर उसने कहा था जो कैपिटल नेशंस है उसको वार्न किया था कि आपको आने वाले समय से बचना चाहिए, क्योंकि आने वाले समय में कम्युनिज्म की जो विचारधारा है, आइडियोलॉजी है, वो बहुत फास्ट स्प्रेड हो रही है, जिसके कारण जो है सारा जो कैपिटलिस्ट देश हैं वो ख़त्म हो जाएँगे। ठीक है, तो वो सोच रहे थे कि सोवियत यूनियन की जो विचारधारा है वो एक आयरन कर्टन की तरह काम कर रही है, इस तरह उसने भविष्यवाणी की थी। फिर उसने अपने शब्दों में ये कहा था कि यूएसएस की विचारधारा को हम तभी ख़त्म कर सकते हैं अगर, अगर हम फोर्स को यूज़ करें, पावर को यूज़ करें, क्योंकि यूएसएसआर ओनली फोर्स की लैंग्वेज को समझता है। देखो, जो चर्चिल ने अपना भाषण दिया था फुल्टन में, तो वो उसका भाषण इतना ज़बरदस्त था कि जो वहाँ के सुनने वाले जितने भी देश थे जिन्होंने स्पीच सुनी, जहाँ जहाँ तक पहुँची स्पीच, अमेरिकन के लीडर हो या सिविल ऑफिशियल हो, उन पर ये बात बहुत गहरा असर छोड़ कर गई कि सच में ये, ये चीज़ रियलिटी में हो सकती है। अगर हमने यूएसएसआर को नहीं रोका, उसकी विचारधारा को नहीं रोका, तो सचमुच में ही जो हमारा जो कैपिटलिस्ट है वो ख़त्म हो जाएगा। ठीक है, तो उसे सचमुच में ही अपनी आर्मी की द्वारा या फोर्स की भाषा का से ही समझाना चाहिए। ये जब ऐसी विचारधारा फैलाई उसने, तो ये भी एक रीज़न बन गया उनके बीच में और ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करने का। नेक्स्ट है expansion activity of Soviet Union. Soviet Union ने भी बार बार कोशिश कर रहा था दो तीन देशों में कि मैं अपना जो है विस्तार करूँ, ठीक है, अपनी विचारधारा का, इवन कि अपनी विचारधारा से रिलेटेड जो सरकारें सेटअप करूँ। तो वो दो तीन देश थे उनके अंडर, टर्की हो गया, ग्रीस हो गया, ईरान हो गया। Turkey, Greece and Iran. The views of expressed by the Churchill in this Fulton speech got strength when the Soviet Union had started expanding its influence among the countries of the Eastern Europe. जब फुल्टन स्पीच दिया जा रहा था तो उसी दौरान, समय के दौरान जो ईस्टर्न यूरोप में जो सोवियत यूनियन अपनी जो एक्सपैंड कर रहा था, अपनी पावर को एक्सपैंड कर रहा था, वो टर्की, ग्रीस और ईरान में अपना प्रेशर जो पुटअप कर रहा था। ठीक है, इस बात को लेकर लंदन कॉन्फ्रेंस में, जो लंदन कॉन्फ्रेंस में फॉरेन मिनिस्टर इकट्ठे, इकट्ठे हुए थे, उसमें ये डिस्कशन बार-बार हो रही थी कि सोवियत यूनियन जो है अपनी जानबूझकर जो विचारधारा को वेस्टर्न ईस्टर्न यूरोप में एक्सपैंड करने की कोशिश करा, जो वो जो के देश के लिए बहुत बड़ा खतरा साबित हो सकती है। नेक्स्ट है ट्रूमैन डॉक्ट्राइन 1947। ट्रूमैन कौन था? राष्ट्रपति था अमेरिका का। चर्चिल कौन था? ब्रिटेन का राष्ट्रपति।
और ट्रूमैन कौन था? अमेरिका का राष्ट्रपति। जब वो राष्ट्रपति बना तो उसने एक पॉलिसी क्रिएट की जिसे ट्रूमैन डॉक्ट्राइन कहा जाता है। इसमें उसने कहा था कि जो भी जो भी कम्युनिस्ट के डिक्टेटरशिप गॉट इस्टेब्लिश, जो भी कम्युनिस्ट देश के अंडर है, देश है और उसमें वो आज़ाद होना चाहते हैं, कम्युनिस्ट देशों से वो आज़ाद होना चाहते हैं, तो मैं उसको हेल्प करूँगा। ट्रूमैन डॉक्ट्राइन के अकॉर्डिंग ये था कि जो भी देश अपनी आज़ादी के लिए स्ट्रगल कर रहे हैं, खास करके कम्युनिस्ट विचारधारा से वो फ्री होना चाहते हैं, तो मैं उसकी हेल्प करूँगा, ठीक है। तो उसको मैं सिक्योरिटी भी दूंगा और मैं उसको फाइनेंशियल तौर पर भी हेल्प करूँगा। तो रीज़न क्या था कि कम्युनिस्ट की विचारधारा को कंटेन करना, रोकना, ठीक है। इसलिए ही Truman had also asked the American Congress to grant some 400 million dollar. इसी के रीज़न चलते हुए उसने 400 मिलियन डॉलर जो थी वो हेल्प करने की कोशिश की किन दोनों देशों में, तुर्की एंड ग्रीस। हमने पीछे पढ़ा था कि जो सोवियत यूनियन था वो तुर्की, ग्रीस एंड ईरान पर अपनी जो फौजों को एक्सपेंड कर रहा था, वहाँ पर अपनी सरकार जो कम्युनिस्ट की सरकार वो सेटअप करने की कोशिश कर रहा था। तो कुछ नहीं चाहते थे उन देशों के लोग कि हम कम्युनिज्म की जो सरकार सेटअप करें, तो उनको हेल्प करने के लिए वो 400 मिलियन डॉलर देने के लिए, हेल्प करने के लिए तैयार था। तो जो एसएसआर को ये चीज़ बुरी लगी कि मैं जहाँ पर अपनी पावर सेटअप करना चाहता हूँ तो ये उल्टा विरोध में वो मेरे खिलाफ इनकी हेल्प कर रहे हैं। इसके कारण भी ये जी जो थी cold war बढ़ा। नेक्स्ट है मार्शल प्लान 1947। मार्शल प्लान क्या है कि अमेरिका के द्वारा एक योजना बनाई गई थी कि जहाँ जिन जिन देशों को नुकसान हुआ है वर्ल्ड वार सेकंड में या फर्स्ट में, ठीक है, तो मैं उनको हेल्प करने के लिए तैयार हूँ, फाइनेंशियल तौर पर, मिलिट्री तौर पर, किसी भी तरह हेल्प करने के लिए तैयार हूँ। तो इसके कारण क्या था, प्रोपोगंडा ये था कि मैं वहाँ पर डेमोक्रेसी क्रिएट करना चाहता हूँ, उनको आज़ाद करना चाहता था, बट इंडायरेक्ट में, में, में क्या था, जब उसकी हेल्प करेगा तो नेचुरली वो देश उनका जो ऋणी बना, बना रहेगा, ठीक है ना, उनका रहेगा कि नहीं, सहानुभूति रहेगी कि नहीं इस देश ने मेरी हेल्प की है तो मैं इसका ही, इसकी सपोर्ट करूँगा। तो यूएसए के जो ऐसे ग्रुप में देश बढ़ रहे थे। 1947 under the Marshall Plan, America started the European Recovery Program, Recovery Program with the three purpose. First purpose क्या था? To fulfill the losses suffered by the European due to the war. And second purpose था to save the European nation from the influence of the communism. And third, To establish the American influence over the European nation, ठीक है ना, कि अपना जो है प्रभाव डालना, जितने यूरोपियन नेशंस है उस पर अपना इन्फ्लुएंस बनाकर रखना। नेक्स्ट है Soviet reaction to American moves. जो भी अमेरिकन जो ऐसे मार्शल प्लान बना रहा था, ट्रूमैन जो डॉक्ट्राइन बना रहा था, तो इसके रिएक्शन में वो भी सोवियत यूनियन ने भी कोशिश की कि मैं भी कुछ ना कुछ चाल चलूँ, ठीक है ना, कि मैं भी अपनी पावर को मतलब बढ़ा कर रखूँ। कहता कि सोवियत यूनियन हैड अंडरस्टूड, उसे समझ में आ चुका था कि जो भी ट्रूमैन डॉक्ट्राइन चल रहा है या मार्शल प्लान चल रहा है वो किसके कारण है, ता जो कि यूरोपियन पावर से सोवियत यूनियन को बिल्कुल अलूफ किया जाए, बिल्कुल अलग किया जाए। पहले बात उसने यहाँ पर रियलाइज की जब बोल्शेविक रेवोल्यूशन हुआ, तब उसने महसूस किया कि सचमुच में ही जे मतलब मुझे पूरे देशों से अलूफ करना चाहता है, अलग करना चाहता है, मेरी पावर को कमज़ोर करना चाहता है। फिर उसने महसूस किया जब ये जर्मन, जापान, इटली इनके दुश्मन देश थे, एक्सिस पावर थी यूएसए की, फ्रांस की, इंग्लैंड की, तो उसे लगता था कि जो नाजी जो जर्मन है वो दुश्मन देश है, लेकिन अमेरिका क्या कर रहा था, उल्टा जर्मन की ही हेल्प कर रहा था, ठीक है। तो वो चाहता था कि मैं, मैं जर्मन मतलब कोई भी, जब आप सेकंड वर्ल्ड वार कर रहे हो तो मैं, मुझे कोई भी लेना देना नहीं है, मैं इसमें इन्वॉल्व नहीं होऊँगा। तो उसने जर्मनी के साथ एक समझौता कर लिया, पैक्ट कर लिया, जिसे बोलते हैं नॉन एग्रेशन पैक्ट, कि मैं तेरे देश पर कभी भी हमला नहीं करूँगा। जर्मन के साथ उसने एक पैक्ट कर लिया, समझौता कर लिया कि मुझे आपके साथ कोई लेना देना नहीं है कि जो ऐसे आप पर हमला करता है या आप उस पर हमला करते हो, तो मैं आपसे के साथ एक पैक्ट करता हूँ कि नॉन अग्रेशन पैक्ट, कि मैं आपके साथ, मैं आप पर कभी भी हमला नहीं करूँगा। अच्छा, ये तो बात होगी, मैं आप पर हमला नहीं करूँगा, it means आप भी मेरे देश पर हमला नहीं करोगे। बट हुआ क्या, उल्टा ये हुआ कि जर्मन लोगों ने, जर्मन की आर्मी ने उल्टा सोवियत यूनियन पर हमला कर दिया। तो ये बात उसे अच्छी नहीं लगी सोवियत यूनियन को कि मैंने अपना जो है प्रॉमिस को केप्ट किया है, तो आपने प्रॉमिस क्यों तोड़ा। फॉर this reason उसे मजबूरी में आकर अलाइड फोर्सेस को ज्वाइन करना पड़ा। अलाइड फोर्सेस कौन सी है? अमेरिका, यूएसए, ठीक है, इंग्लैंड है, फ्रांस है, तो चौथा देश ये मिल गया, ठीक है ना। जब उसे लगा कि जर्मन मेरे खिलाफ ही खड़ा हो गया है तो अब अकेला मैं कुछ नहीं कर सकता, फॉर this reason ये अलाइड फोर्सेस में ज्वाइन कर लिया। तो फॉर this reason ये इसके साथ शामिल हो गया। उसने मिलजुल कर उसके साथ पूरी तरह अपनी जो है थी हेल्प की अलाइड फोर्सेस में, जहाँ जहाँ पर भी हमला करना पड़ा, अपनी फोर्स इकोनॉमिकली पूरी तरह उसने हेल्प की। बट उसने बाद में रियलाइज़ किया कि जब हमले हो चुके थे, मुआवजा लेना था, कुछ जैसे जो देश हार गए थे उससे मुआवजा कंपेशन लेना होता है तो वो जो ऐसे उनको पूरा नहीं दे रहा। तो उसे पता चल गया कि उनकी इंटेंशन क्या है कि वो कि मुझे अलग करना चाहता है, ठीक है। फिर एक चीज़ उसने और रियलाइज़ की कि जब एटम पावर बना, अमेरिका एक एटम पावर बन गया, तो उसे नहीं बताया, ठीक है, सोवियत रशिया को नहीं बनाया, बताया। फिर डॉक्टर ट्रूमैन डॉक्ट्राइन जो है वो पॉलिसी लागू की, फिर मार्शल प्लान लागू किया। इस सभी का मकसद क्या था कि सोवियत यूनियन को आइसोलेट करना, ठीक है। फिर बात समझो कि पहले तो ये था कि जब वो बोल्शेविक की रेवोल्यूशन हुआ तब थोड़ा सा इसने महसूस किया कि जो यूरोपियन कंट्रीज़ है, जो ऐसे है, वो मुझे अलूफ जो करना चाहती है। फिर उसने कहा चलो कोई बात नहीं, इग्नोर कर दिया। तो उसने कहा कि मैं युद्ध में शामिल ही नहीं होता, ना मैं आपकी तरफ से, ना ना जर्मन की तरफ से, ना एक्सिस पावर की तरफ से, ना एलाइड पावर से। उसने जर्मन के साथ नॉन एग्रेशन पैक्ट कर लिया। बट जब नॉन एग्रेशन जो नाजी जर्मन है उसने सोवियत यूनियन पर हमला कर दिया तो उसे मजबूरी बस अलाइड फोर्सेस में शामिल होना पड़ा। तो उसने पूरी तरह उसकी हेल्प की, यूएसए में के साथ हेल्प की। लेकिन बाद में उसने रियलाइज़ किया कि जब वार ख़त्म हो चुके हैं तो जो अमेरिका है वो ऐसे पॉलिसी क्रिएट कर रहा है जिसके कारण वो जो सोवियत यूनियन है अलग, बिल्कुल दुनिया से अलग हो रहा है, ठीक है। जैसे ट्रूमैन डॉक्ट्राइन है, मार्शल प्लान वगैरह है, तो इवन के एटम पावर भी है, क्योंकि जब अमेरिकन एटम पावर जो यूज़ की थी हिरोशिमा नागासाकी में, then after उसने कनाडा फ्रांस के साथ तो अपनी जो थे फार्मूला शेयर करने के लिए तैयार था, लेकिन यूएसएसआर के साथ शेयर करने के लिए तैयार नहीं था। इन सभी बातों से उसे लग रहा था कि जो अमेरिकन की जो मूव्स है मुझे जस्ट एक अलूफ करने का, आइसोलेट करने का ही रीज़न है। नेक्स्ट है सोवियटाइजेशन ऑफ ईस्टर्न यूरोप। अब अमेरिका इतनी जो मूव्स चला रहा था, ठीक है ना, उसको काउंटर करने के लिए, तो सोवियत जो था, जो यूएसएसआर है, स्टालिन, वो चुप थोड़ा बैठेगा। उसने भी फिर अपने तरफ से अपनी कोशिश की कि मैं भी अपने आप को एक पावरफुल शो करूं कि अमेरिकन हेजेमोनी ना बन सके। फर्स्ट उसने क्या किया कि जो मार्शल प्लान था ना उसका, अमेरिका का मार्शल प्लान था, उसने अपनी जो ईस्टर्न कंट्री उनको कहा कि आपने मार्शल प्लान का बाइकाट कर दो, तो अमेरिका की हेजेमोनी को एक्सेप्ट ही ना करो। आपने ईस्टर्न यूरोपियन था जो भी, जितने बुल्गारिया, हंगरी, जितने भी देश वगैरह थे, उनको बोल दिया क्लियर कट कि आपने मार्शल प्लान की हेल्प नहीं लेनी, ठीक है, ना ही आपने अमेरिकन की हेजेमोनी को एक्सेप्ट करना है। सेकंड, उसने भी जैसे मार्शल प्लान चलाया था, इसी तरह उसने भी एक प्लान चलाया जिसे मोलोटोव प्लान कहते हैं, ठीक है। तो उसने मॉल्टल मॉल्टो प्लान चलाया जिसके कारण जो गरीब देश थे, ठीक है, युद्ध के कारण जिनको नुकसान हुआ था, उनकी वो हेल्प करने के लिए तैयार था। और मोलोटोव प्लान इस उसने Molotov Molotov plan and establish the council of the mutual economic assistance which was the also known as COMECON. फिर एक उसने काउंसिल भी बनाई जिसे उसे हम कॉमकॉन कहते हैं। इसके अलावा उसने कम्युनिस्ट इंफॉर्मेशन ब्यूरो भी स्थापित की, ठीक है। As a result of the steps taken by both, दोनों ने मतलब स्टेप्स उठाए ना, उसने मार्शल प्लान उठाया, मार्शल प्लान बनाया, ट्रूमैन सिद्धांत लागू किया, एटम बम जो विस्फोट किया, ठीक है। तो इसने भी मोलोटोव प्लान बनाए, ठीक है, तो और भी कई स्टेप वगैरह उठाए। As a result of the steps taken by both the Soviet Union and American from the 1945 to 1946, the mistrust, ये लाइनें आपने बार बार लिखनी है, mistrust, fear and tension had increased considerably between both the powers, which became the basis of the Cold War during the year to come. A mad race was going on between both the powers for expansion of the other influence, and both had forgotten the other responsibility towards the maintenance of the international peace and security. I hope आपको ये टॉपिक समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम करेंगे period of the cold war 1947 to 1953। Thanks बेटा।